बड़ी जानकारी आपको देदे, DMRC ने वीकेंड कर्फ्यू का एलान कर दिया है दिली में, वीकेंड के दौरान मेट्रो ट्रेन 15 मिनिट के अंतराल पर मिलेगी, बड़ी जानकारी इस वक्की आपको देदे, ग्रीन लाइन और ब्लू लाइन में 30 मिनिट का अंतराल होगा, ब DMRC का बड़ा एलान वीकेंड कर्फ्यू के दौरान मेट्रो मिलेगी लेकिन बहुत देरी से मिलेगी, विशुजी जहामारे सथ हमारे स procedures जुड़ गया, विशुजी DMRC ने क्या एलान किया है, वीकेंड कर्फ्यू के दौरान मेट्रो की सेवा कितनी सुचारू रूप से चले दोनों दिन शनिवार और वहिवार को मेट्रों को एली उपलब्द होंगी जो एसेंसियल तरवीस पे जुड़े हैं। लेकिन इसकी फ्रिक्वेंसी थोरी कम होगी, जो सावानी रूट है उस पर तो 15 मिट के अंतराल पर मेट्रो की फ्रिक्वेंसी होगी, लेकिन जहां पर जो जैसे की दिल्ली से वैशाली रूट है, इसके अलाबर नुवेडा रूट है, तो इन रूटों पर आधे-ाधे गंटे मेट्रो उप्लट होगी, लेकिन ये मेट्रो चलेगी, इस बात की तश्दीक की है, मेट्रो प्रसासन में, और ये फ्रिक्वेंसी को लेकर भी अपना एक बयान जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि चुकी लोगों की भीर कम होगी, और सिर्फ एसेंचिल सर्विस के लोगी ह जलती है, उसके मुकाबले कम मेट्रो चलाई जाएगी, विश्व जी, क्या कोई टाइम टेबल, कोई स्केडियूल जारी किया है कि किसलाइन पर कितने बज़े मेट्रो आनी है, क्योंकि 30 मिनट से 15 मिनट से 30 मिन तक का इंतजार करना होगा, अंतराल होगा, तो ऐसे में क्या है, जो सुवा में चलने की टाइमिंग है, अर साम में जो बंद होने की आतरी मेट्रो की टाइमिंग है, जो लोग मेट्रो में सफर करते हैं, उनके लिए सुचना है कि उसमें कोई बजलाव नहीं किया गया, लेकिन फ्रिक्वेंस्टी जो बाकी वक्त में पूरे दिन जाह जाह देर में आएगी, फ्रिक्वेंसी थोरी कम की गई है बाकी दिनों के मुकाबले, क्योंकि सिर्फ एसेंशियल सर्विस ते जुरे लोग ही जाने वाले हैं, तो इसमें भीड भी नहीं होगी, और थोड़े अंतराल के बाद मेट्रो चलेगी, तो उसमें मेट्रो को जा जो जालती है जिस वग तो उसका समापन होता है उसका समापन भी होना जए जाए जालिया है बहत शुक्रेया विशुची